नमस्कार विद्यार्थियों, Rishikul Online School में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी कक्षा में अपठित काव्यांश को हल करने के कुछ नियमों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि अपठित काव्यांश किसी कविता का वह अंश होता है जो पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तकों में से नहीं लिया जाता। कहने का मतलब यह है कि अपठित काव्यांश एक ऐसा प्रश्न होता है जिसको हमने पहले कभी भी तैयार नहीं किया होता, जिसका हमने पहले कभी भी नहीं देखा होता। इस अंश को छात्रों के द्वारा पहले नहीं पढ़ा गया होता और उसके बारे में कोई जानकारी नहीं होती। अपठित काव्यांश का उद्देश्य काव्य पंक्तियों का भाव और अर्थ समझना है, क्योंकि यह एक ऐसा प्रश्न है जिसके बारे में केवल प्रश्न पत्र में ही इसको पढ़ना होता है और वहीं पर उसको समझना होता है और उसके उत्तर भी वहीं पर देने होते हैं। तो उन पंक्तियों में जो पंक्तियाँ प्रश्न पत्र में दी गई हैं उनका भाव क्या है, उनका अर्थ क्या है, उसमें आए कुछ कठिन शब्द जिनका अर्थ हमें समझना होता है, प्रतीकार्थ, उसका मतलब जो क्या वो कहने का संदेश जो देना चाहते हैं वो क्या है, काव्य सौंदर्य अर्थात उसमें कौन से अलंकार, कौन से छंद, कौन से शैली का प्रयोग किया गया है, वो सारी बातें हमें वहीं पर उसकी समझनी होती हैं। भाषा शैली समझना तथा काव्यांश में निहित संदेश भी हमें वहीं पर समझना होता है। यह केवल विद्यार्थी की समझ और सूझबूझ पर ही आधारित होता है। शिक्षा की समझ आदि से संबंधित विद्यार्थियों की योग्यता की जांच परख करना ही अपठित काव्यांश का कार्य होता है। अपठित काव्यांश से विद्यार्थी अब एक समय में एक साथ कितना अच्छा निर्णय ले सकता है, कितना अच्छा सोच सकता है, यही पता लगाना अपठित काव्यांश के गुण है। अपठित काव्यांश पर आधारित प्रश्नों को हल करने से पहले काव्यांश को दो तीन बार अच्छे से पढ़ना चाहिए तथा उसका भावार्थ और मूल भाव समझ में आ जाए ऐसा सोचकर उस अपठित काव्यांश को अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है। इसके लिए काव्यांश के शब्दांश एवं भावार्थ पर चिंतन मनन करना चाहिए। छात्रों को व्याकरण एवं भाषा पर अच्छी पकड़ होने से यह काम आसान हो सकता है। अर्थात व्याकरण का ज्ञान इसका आधार है, तभी हम इसको अपठित काव्यांश को या गद्यांश को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यद्यपि गद्यांश की तुलना में काव्यांश की भाषा छात्रों को कठिन लगती है, इसमें प्रतीकों का प्रयोग इसका अर्थ कठिन बना देता है। थोड़ा इसको समझने में दिक्कतें आ सकती हैं, कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन फिर भी लगातार अभ्यास से इन कठिनाइयों को पीछे छोड़कर विजय पाई जा सकती है, इन कठिनाइयों पर काबू पाया जा सकता है। तो इसलिए प्रत्येक काव्यांश जो आपको आपकी पहुँच में है उसका अभ्यास करना ही आपको इस प्रश्न के उत्तर में सफलता दिला सकता है। अतः आपको बार-बार जितने भी अपठित काव्यांश आपके नज़दीक आपको जो मिलते हैं उनका बार-बार ही आपको अभ्यास करना ही आपको अपठित काव्यांश के पूरे नंबर दिला सकता है।